डियर स्टूडेंट, अभी हम जो टॉपिक कर रहे हैं वो है इंटरनल लिंकिंग। इंटरनल लिंकिंग में हम एक ही पेज से लिंक क्रिएट करते हैं जब हमारे पास एक ही पेज में बहुत से सेक्शन हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक बुक है, एक बुक में बहुत से चैप्टर्स हैं, वो आप एक ही पेज के ऊपर लिखना चाहते हैं और फर्दर स्क्रॉल किए बिना उन्हीं टॉपिक के ऊपर आप जाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम इंटरनल लिंकिंग क्रिएट करते हैं। आइए हम इसे प्रैक्टिकली रन करके देखते हैं। सबसे पहले नोटपैड ओपन करेंगे। नोटपैड ओपन करने के बाद मैं यहाँ HTML tag open करती हूँ and after that head, title, internal linking, title को मैं क्लोज कर रही हूँ। After that body tag open किया एंड सेंटर, मैं चाहती हूँ जो भी मैं लिखूँ वो सेंटर में आए। सेंटर में मैं यहाँ लिख रही हूँ HTML book. इस HTML book में मेरे पास बहुत से चैप्टर होंगे। फ़िलहाल मैंने सिर्फ चार ही चैप्टर्स लिए हैं। आप देखिए symbol A H R E F, जैसा कि एक्सटर्नल लिंकिंग में लिया था। एक्सटर्नल लिंकिंग में हम, आपने देखा होगा पाथ में डॉट HTML लिया है मैंने, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ A H R E F hash B G और बी जी कलर इसका नाम दिया है। ध्यान दीजिए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये जो हैश वाला सिंबल है ये इम्पोर्टेंट है रेफरेंस देने के लिए। इसी तरह ही मैंने तीन पाथ, चार पाथ क्रिएट किए हैं। अब यहाँ पर मैं यहाँ नाम दे दूँगी ई I am, यानी कि इमेज, ये सेकंड चैप्टर है। And next is H R heading and next list. ये सब मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में अपलोड भी करके दिखाया है। अब हम मेन यहाँ पर देते हैं, जैसे कि एच आर ई एफ जो मेरा यहाँ पे फर्स्ट चैप्टर था, ध्यान दीजिए एच आर ई एफ में मैं यहाँ नेम ले रही हूँ अब, एंड हैश साइन, जो ये मेरा हैश साइन है ये नहीं आएगा जब हम यहाँ पे नेम पुट कर रहे हैं।
अभी देखिए यहाँ बीजी कलर के बारे में मैं थ्योरी में लिख रही हूँ। A name B G B G colour, colour background के लिए बीजी कलर एट्रीब्यूट का इस्तेमाल होता है। अभी हम, मैं नेक्स्ट चैप्टर को कॉपी कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए, एक तो मैंने ये साइन हटाया है, ये देखिए यहाँ हैश साइन था, मैंने यहाँ हैश साइन और एच आर ई एफ की जगह इसका नेम देंगे। इसका नेम मैंने दिया है यहाँ पे I am. And अब मैं इमेज के बारे में थ्योरी में लिखूँगी क्योंकि मैंने ये ऑलरेडी यहाँ पर एक लिख रखी है डेफिनेशंस। तो इमेज एलिमेंट का उपयोग HTML में पिक्चर इंसर्ट करने के लिए किया जाता है। एंड थर्ड मैंने लिखा है एच आर यानी कि हेडिंग चैप्टर, उसका नेम दिया। एंड अब हम यहाँ पे HTML में हेडिंग के बारे में लिखेंगे। You know that कि जब हम कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं तो हेडिंग तो देते ही हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट या आर्टिकल लिखते हैं तो। नेक्स्ट टॉपिक है मेरा लिस्ट। तो मैंने यहाँ पे कॉपी किया, सिंबल हटाया एंड यहाँ पे हम लिखेंगे नेम। अब मैं लिस्ट के बारे में यहाँ पर बताती हूँ आपको, और ये मैंने यहाँ पर लिस्ट के बारे में बताया है कि लिस्ट को चार तरह की हमारी लिस्ट है और कोई भी डाटा जो है हमें पॉइंट्स में दिखाने के लिए लिस्ट का यूज़ होता है। Head close, body tag close, उससे पहले font and after that body tag close. अब हम HTML को क्लोज करेंगे। सेव करती हूँ मैं इसको I P dot H T M L. अब मैं इसे रन करके दिखा रही हूँ। अभी सी दी स्टूडेंट्स, ये यहाँ पर मेरा जो साइज़ है वो बहुत स्मॉल है और चार ही चैप्टर जो है मैंने क्रिएट किए थे। ये देखिए चार जो है ये मेरे लिंक हैं और यहाँ मैंने उसको डिस्क्राइब किया है। अभी मैं इसका साइज़ बड़ा करके दिखा रही हूँ आपको। मैंने यहाँ फ़ॉन्ट साइज़ किया है सिक्स।
अब यहाँ देखिए, जब मैं बीजी कलर को क्लिक कर रही हूँ तो बीजी कलर आ रहा है। इमेज को क्लिक करूँगी तो इमेज आ रही है ऊपर, एंड हेडिंग को क्लिक करेंगे तो हेडिंग पोर्शन ओपन हो रहा है।